नमस्ते, मैं Dr Naresh Bana फिर आपके सामने प्रस्तुत हूँ एक और नई केस स्टडी के साथ जो पोर्ट के बारे में है, न्हावा शेवा इंटरनेशनल कंटेनर टर्मिनल। और इसके लिए मैंने वित्त मंत्रालय और श्री भरत सल्होत्रा के 2007 में प्रकाशित एक रिपोर्ट को आधार बनाया है। न्हावा शेवा इंटरनेशनल कंटेनर टर्मिनल सार्वजनिक निजी भागीदारी का एक उदाहरण। न्हावा शेवा इंटरनेशनल कंटेनर टर्मिनल भारत का पहला निजी और सबसे आधुनिक कंटेनर टर्मिनल है। टर्मिनल महाराष्ट्र राज्य के उरण में जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट के क्षेत्र के भीतर स्थित है। 1990 के दशक में भारतीय अर्थव्यवस्था खुल रही थी। समुद्री रास्ते के व्यापार में प्रयुक्त होने वाले कंटेनरों को बंदरगाह में संभालने के लिए जरूरी कंटेनर टर्मिनल के विकास की तत्काल आवश्यकता थी। उरण मुंबई में जवाहरलाल नेहरू पोर्ट के साथ एक अंतर्राष्ट्रीय कंटेनर टर्मिनल बनाने का तब निर्णय लिया गया। परियोजना क्या है? इसमें 600 मीटर लंबे एक वाफ यानी घाट का निर्माण पाइल फाउंडेशन के ऊपर करना था, जिसके लिए तीन आवक अप्रोच ब्रिजेस की जरूरत थी और 20 हेक्टेयर जमीन को समुद्र के अंदर से रिक्लेम करना था और विद्युत उपकेंद्र का निर्माण एवं अन्य विद्युत कार्य करने थे और इनके लिए ऑफिस या अन्य व्यवस्थाएं करनी थी। तब जाके ये 1.3 मिलियन यानी कि 13 लाख कंटे 20 फुट कंटेनर के समकक्ष समकक्ष इकाइयों का जो इसकी कैपेसिटी थी वो विकसित होती। लेकिन इसकी प्लानिंग उन्नीस सौ छियानवे से शुरू हो गई थी और इसका जो अनुबंध था वो P and O ports Australia के नेतृत्व वाले कंसोर्शियम ने अधिकतम शुद्ध वर्तमान मूल्य के आधार पर रॉयल्टी की पेशकश कर बोली जीती थी। यह कंसेशन 30 साल के लिए दिया गया। NSICTPL नाम के विशेष कंपनी का गठन किया गया और मार्च 2006 में दुबई पोर्ट्स वर्ल्ड लिमिटेड द्वारा पी एंड ओ पोर्ट्स जो ऑस्ट्रेलिया की कंपनी थी उसका अधिग्रहण किया गया। तो इसका मतलब ये है कि आज DP World द्वारा जो संघ बनाया गया है वो इसका मालिक है। इसके लिए वित्त व्यवस्था में जो महत्वपूर्ण बात होती है कि सरकार से अनुदान की जरूरत होती है, वो नहीं थी और इसलिए इसका पूरा वित्त प्रबंध जो कंसेशनर हैं A and O port Australia, उनके द्वारा उनके देखरेख में ये हुआ और इसका ऋण और जो <clears throat> निवेश का अनुपात था वो पचास पचास यानी आधा आधा था। और आईसीआईसीआई के नेतृत्व वाले ऋणदाताओं के संघ ने P and O ports Australia द्वारा प्रदान की गई गारंटी के तहत एसपीवी को लगभग 190 करोड़ दिए और बाकी 177 करोड़ रुपए का कर्ज अन्य वित्तीय संगठनों द्वारा से उठाया गया था। इसीलिए इसके जो आ, मानक जोखिम थे उनको अच्छे से संयोजन किया गया और सबसे अधिक जोखिम पाया गया कि जो रेगुलेटरी एनवायरनमेंट है यानी कि नियामक जो जो पॉलिसीज़ हैं उसमें ppp के संबंध में सरकार के पास जो एक्सपीरियंस है वो कम है और ppp को नियंत्रित करने वाले कानून भी नए हैं और उनका उपयोग भी पूरा निश्चित नहीं है, तो उसके कारण कुछ परेशानियाँ, कुछ जोखिम हो सकते थे। हमारे विश्लेषण में ये आता है कि जेएनपीटी में एक कंटेनर टर्मिनल के लिए जो स्पेशल कंपनी बनी उनको कंसेशन दिया गया, लेकिन इस कंसेशन ने सरकारी खजाने और उपयोगकर्ता यानी कि जो टर्मिनल को यूज करते हैं उनके हितों को प्रभावित किया है। टैरिफ तय करने के लिए जिम्मेदार स्वतंत्र वैधानिक नियामक द्वारा निभाई गई भूमिका के कारण एनएसआईसीटी ने सन 2002 से 2005 के दौरान 524 करोड़ रुपए का अस्वीकार्य फायदा उठाया, यानी कि जो परमिटेड अनुमेय बस 20% उनको लाभ होना चाहिए था, उस पर वो 100% से ज़्यादा लाभ कमा पाए। 2005 में जो विनियामक यानी कि रेगुलेटर ने रॉयल्टी भुगतान के बोझ को भी पोर्ट उपयोगकर्ता पर पारित करने की अनुमति दी, क्योंकि एक ऐसा ही आदेश मंत्रालय द्वारा 2003 में दिया गया था, लेकिन उसका जो इंटरप्रिटेशन, उसका जो अनुकरण करना था, उसको टीएएमपी ने कंसेशनर के हित में किया। और ये तब जबकि रॉयल्टी यानी कि लाभांश ही वो आधार था जिस पर एनएसआईसीटी को कंसेशनर के रूप में चुना गया था। नतीजतन पोर्ट उपयोगकर्ताओं ने इस अवधि के दौरान यानी 2000 से 2005 के दौरान अवश्य ही देय राशि से 80% से अधिक भुगतान किया। इसके अलावा उन्होंने और भी अधिक भुगतान किया होगा, क्योंकि पूंजीगत लागत और परिचालन लागत यानी कि कैपिटल कॉस्ट और ऑपरेटिंग कॉस्ट दोनों को बताया नहीं गया था और टीएएमपी को उसको एवेलुएट करना पड़ा और उसमें बहुत ज़्यादा स्कोप था कि इन चीज़ों को गोल्ड प्लेटिंग यानी कि स्वर्ण मंडित करने का कंसेशनर के पास अवसर था।
नियामक और मंत्रालय की भूमिका के बारे में बात कर लेते हैं। कंसेशन के मालिक के रूप में जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट की भूमिका भी उतनी ही संदिग्ध है, क्योंकि इसने कानून या कंसेशन के समझौते के तहत अपने वैधानिक कर्तव्यों का निर्वहन करने के लिए समुचित कदम नहीं उठाया और एनएसआईसीटी को खुली छूट दी। शिपिंग विभाग ने दिशा निर्देश 2003 में जारी करके मामलों को और उलझा दिया और ऐसे आदेश दिए जिससे इस पूरे अनुबंध की अवधि और संरचना ही बदल गई। कंसेशन की अवधि के दौरान एनएसआईसीटी द्वारा जेएनपीटी को भुगतान की जाने वाली 8,390 करोड़ रुपए, यानी कि 30 साल के दौरान उन्हें 8,390 करोड़ का भुगतान करना था, उसकी अनुमानित रॉयल्टी के बदले इसकी देनदारी घटकर नए आदेश की वजह से देनदारी घटकर 2560 करोड़ रुपए रह गई, जिसके परिणाम स्वरूप करीब 5830 करोड़ रुपए का अनुचित लाभ कंसेशनर को हुआ है, जो पोर्ट उपयोगकर्ताओं द्वारा वहन करना होगा। 20 साल इसमें निकल गए हैं और 10 साल इसी तरह ये चलता नजर आएगा। निष्कर्ष ये निकलता है और ध्यान ये भी दिया जाना चाहिए कि 2005 और 7 में 5 से 7 तक केंद्र में जहाजरानी मंत्री वो ही थे जो राजमार्गों के मंत्री भी थे। हम मौजूदा सहस्त्राब्दी के पहले दशक में, यानी कि पिछले दशक में भारतीय ppp में विचलन और संकट को पहले से जानते हैं। हमें पता है कि किस तरह व्यवसायियों ने अनुचित लाभ उठाए हैं और बैंकों का ऋण एनपीए बन गया, स्पेशली हाईवेज में। इसलिए ये प्रतीत होता है कि ये जो रॉयल्टी एनपीवी को बोली का आधार बनाने के लिए रखा गया, ये एक योजनाबद्ध तरीके से साजिश की गई और रॉयल्टी को व्यय माना जाने की घोषणा की गई। यानी कि बोली लगाने वाला अधिकतम खर्च, यानी अधिकतम प्रति कंटेनर संभालने का शुल्क की पेशकश करके कंसेशनर बन सकता है। होना तो ये चाहिए कि कम से कम शुल्क कौन लेगा, और ये ज्यादा से ज्यादा का वो यहाँ पे हो गया है। और ये कितना बेतुका विचार है और अवश्यतया ये ppp के लोकाचार के तो धुर विपरीत है। ये केस स्टडी अगर आपको अच्छी लगी है तो इसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट भी करिएगा। हम फिर हाजिर होंगे एक और इंटरेस्टिंग केस स्टडी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्ते।